सब्सक्राइब करिए Dhanu Ki Duniya यूट्यूब चैनल को और साथ ही बेल आइकॉन दबा लें ताकि आगे आने वाले वीडियो के अपडेट सबसे पहले आपको मिलते रहें।
ओम श्री गणेशाय नमः। स्वागत है मित्रों आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Dhanu Ki Duniya में। बात करेंगे धनु राशि वाले जातकों का आज का दिन कैसा बीतेगा, आज के दैनिक राशिफल के बारे में इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से हाथ जोड़कर विनम्र निवेदन है कि इस वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पे हमारे मित्रों पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं, जानते हैं कैसा बीतेगा आज का दिन आपके लिए। दोस्तों दिनांक 14 अप्रैल है, तिथि द्वितीया है, नक्षत्र भरणी है, शुक्ल पक्ष चल रहा है, बुधवार का दिन रहेगा, ऋतु वसंत चल रही है। दोस्तों आज असफलता को लेकर चिंतित मत होइए, आपकी मेहनत बेकार नहीं जाएगी। धैर्य के साथ रहें और संतुलित व्यवहार करें। ऑफिस में षड्यंत्र को लेकर अलर्ट रहने की आवश्यकता है। आपका अच्छा प्रदर्शन दूसरे लोगों को प्रभावित करेगा। व्यापारी वर्ग काफ़ी सक्रिय रहेंगे, इससे धन लाभ की संभावनाएं हैं। लोन के लिए प्रयासरत लोगों को भी सफलता मिलेगी। युवाओं को मित्रों की संख्या में बढ़ोतरी होगी, मगर ध्यान रखें कि अच्छे संगत वाले व्यक्ति ही साथ जुड़े। स्वास्थ्य में चेस्ट कंजंशन और सांस में लेने, सांस लेने की दिक्कत परेशान कर सकती है। खुद को इन्फेक्शन की संभावनाएं दिख रही हैं तो कुल में कोई शुभ समाचार मिल सकता है। आज के दिन पुराने निवेश कारगर साबित होंगे। वर्तमान परिस्थितियां लक्ष्य को भटकाने का प्रयास कर सकती हैं, लेकिन आपको फोकस बनाए रखना है। ऑफिस में कोई अप्रिय घटना में मन निराश हो सकता है। सहकर्मियों के साथ अच्छा व्यवहार बनाए रखें। मेडिकल से जुड़े व्यापारी परेशान हो सकते हैं। एक्सपायरी दवाएं और जरूरी कागज को लेकर अलर्ट रहना होगा। डिप्रेशन के शिकार व्यक्ति सचेत रहे, अन्यथा परेशानी गंभीर हो सकती है। गर्भवती महिलाएं भी सेहत की खास देखभाल करें। विवाह योग्य लोगों के रिश्ते की बात चल सकती है, लेकिन जल्दबाजी दिखाने के बजाय सभी पहलुओं को पूरी पड़ताल के साथ ही आगे बढ़िए, अंतिम निर्णय लीजिए। आज का दिन शुभ फलदायक रहेगा। मन अध्यात्म से जुड़ा रहेगा। भजन कर सकते हैं आप। धार्मिक पुस्तकें के भी पढ़ेंगे। कार्यस्थल पर संभव है कि सभी काम योजना के मुताबिक ना हो पाए, ऐसे में खुद को निराश मत करिए। व्यापारियों के कामकाज में कुछ दिन और रुकावटें आती हुई दिखाई दे रही हैं। धैर्य के साथ काम करिए। सेहत को लेकर डिफिशियंसी की वजह से परेशान हो सकते हैं। डॉक्टर की सलाह से उनका निदान करिए। ननिहाल पक्ष में शुभ सूचना मिल सकती है। परिवार में सभी के साथ मेलजोल से रहिए और बेहतर फैसले लेने के लिए आम राय बनाने का प्रयास करिए। आज के दिन आपको लोगों से संपर्क बढ़ाने की आवश्यकता है। अगर किसी की मदद का मौका मिल रहा है तो कतई पीछे ना हटे। सरकारी नौकरी के लिए प्रयासरत हैं तो परिश्रम दोगुनी कर दें। जल्द ही सफलता मिलने की संभावना है। बुटीक या कॉस्मेटिक का व्यापार कर रहे लोगों को अच्छा लाभ होगा। युवाओं को बड़ों के साथ किसी भी तरह की अभद्रता नुकसानदेह हो सकती है।
स्वास्थ्य की दृष्टि से गिरकर चोट लगने की आशंका है। सिर में गहरा घाव हो सकता है, इसलिए सुरक्षित रहें और सतर्कता के साथ आगे चलें। परिवार के साथ धार्मिक सत्संग में शामिल होने का मौका मिलेगा। आज के दिन खुद पर नियंत्रण रखें, अन्यथा मजाक का पात्र बन सकते हैं। कार्यस्थल पर बहुत संतुलित होकर रहने की आवश्यकता है। नौकरी में दोस्तों स्थानांतरण की संभावनाएं बढ़ रही हैं। कामकाज में रुकावटों का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए निराश न हो। नई कार्य योजनाओं के साथ आगे बढ़ें। रियल एस्टेट का बिजनेस करने वालों के लिए कानूनी मामलों को लेकर सतर्क रहना होगा। अपने सभी काम मानक के मुताबिक और नियम कानून के अनुसार ही करें। युवाओं को दिमाग में बहुत चिंता नहीं पालनी चाहिए, अन्यथा प्रदर्शन खराब हो सकता है। स्वास्थ्य ठीक रहेगा, चिंता मुक्त रहेंगे। घर की जरूरतों को भी विशेष ख्याल रखें। आज के दिन आपका बहुत अधिक मानसिक मजबूत दिखाई देंगे। आप भावनात्मक रूप से खुद को कमजोर ना पड़ने दें। उच्च अधिकारियों को आपसे बहुत अधिक उम्मीदें हैं, इसलिए उन्हें किसी रूप से निराश मत करें। विदेशी कंपनियों में अच्छे ऑफर मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं, इसलिए प्रयास में कोई कमी ना लाएं। ऑनलाइन कारोबार करने वालों के लिए भी लाभ का बेहतर अवसर मिलेगा। युवा वर्ग को किसी भी वरिष्ठ व्यक्ति की बात को पूरा सुने बगैर काटना नहीं चाहिए। बेहतर स्वास्थ्य के लिए सुबह जल्दी उठें और हल्की हल्की एक्सरसाइज भी करें। छोटों के साथ भी स्नेह भरा व्यवहार करें। आज के दिन कामकाज में रुकावट आने से मन शांत रह सकता है। ऐसे में आने वाले दिनों की कार्य योजना पुख्ता ढंग से बना लें। ऑफिस में सहयोगी के न रहने से उनका कार्य भी आपको करना पड़ सकता है। कारोबारियों के लिए ग्राहकों की मांगों को सर्वोपरि रखने की आवश्यकता है। सामान की गुणवत्ता और वैरायटी कोई भी ना आने दीजिए, उसमें कमी ना आने दीजिए। युवाओं को यातायात नियमों का पूरी तरह से पालन करना चाहिए। उल्लंघन करने पर भारी जुर्माना भरना पड़ सकता है। स्वास्थ्य को लेकर शरीर को थकान से बचाएं। परिवार में कोई विवाद की स्थिति पर निष्पक्ष फैसला करने से सभी को न्याय देने का प्रयास करें। आज का दिन लाभ के प्रति फोकस बनाए रखना होगा। ध्यान रखें कि आत्मविश्वास के साथ काम करेंगे तो सफलता निश्चित तौर पर मिलेगी। नौकरी से संबंधित बिगड़े मामलों को शांति से निपटाने का प्रयास करें। आज के दिन सामाजिक कामों में सफलता मिलेगी, इससे आपको यश की प्राप्ति होगी। कार्यस्थल पर संभव है कि कोई काम ना बनने पर मन शांत रह सकता है, लेकिन धैर्य रखें। रिसर्च से जुड़ा कामकाज करने वालों को जल्दबाजी नहीं दिखानी चाहिए। पूरे परिणाम आने तक धैर्य बनाए रखें। कारोबारियों को नया व्यवसाय शुरू करने पर पूरी तरह सावधानी बरतनी चाहिए। युवाओं को टेक्नोलॉजी का प्रयोग सावधानी से करना चाहिए। बेहतर प्रदर्शन से लाभ मिलेगा। विद्यार्थी समय का सदुपयोग करें और कठिन विषयों पर रिवीजन करते रहें। स्वास्थ्य को लेकर अधिक देर तक खाली पेट ना रहें। मां के स्वास्थ्य का अचानक गिरावट आ सकती है। आज के दिन धैर्य के साथ सभी कामों को करने की सलाह दी जाती है। ध्यान रखें कि किसी भी गरीब का मन न दुखाएं और कूट वचनों से परहेज करें। कार्यस्थल पर प्रयासों में कमी आपको एक कदम पीछे कर सकती है, इसलिए पूरे मनोयोग के साथ जुटे रहें। ऑफिस में हंसी मजाक करते हुए थोड़ा दायरे में रहें, अन्यथा बॉस या उच्च अधिकारियों तक बात पहुंच सकती है। युवाओं को व्यवहार के प्रति सतर्क रहने की आवश्यकता है। किसी भी व्यक्ति से अभद्रता ना करें, तत्कालिक रोगों से मुक्ति मिलेगी। घर में किसी भी विवाद की स्थिति में आपकी राय महत्वपूर्ण होगी, इसलिए निष्पक्ष होकर अपनी बात रखें। आज के दिन दोस्तों बड़ी बहन या बहन तुल्य महिला के सानिध्य में रहकर काम करना आपके लिए लाभकारी होगा। ऑफिशियल मामलों में लापरवाही मत दिखाएं, अन्यथा उच्च अधिकारी वर्ग जो है वो आपको परेशान कर सकते हैं। कारोबारियों को बहुत अच्छा मुनाफा होने की संभावना है। अभिभावकों को युवाओं पर अंकुश लगाए रखना होगा, अन्यथा खराब संगत के चलते वह अपना भविष्य खराब कर सकते हैं। दोस्तों हीमोग्लोबिन कम होने की से तबीयत खराब हो सकती है। खान पान संतुलित रखें, नियमित तौर पर चेकअप कराना भी लाभकारी होगा। आज परिवार में किसी का जन्मदिन है तो पूरे उत्साह के साथ मनाएं और हर संभव प्रयास करें कि उन्हें कोई उपहार आप दें। आज के दिन सम्मान और प्रतिष्ठा में शुभ अवसर प्राप्त होंगे। ऑफिस में लंबे समय के किए गए परिश्रम के परिणाम स्वरूप रुके हुए महत्वपूर्ण काम बनेंगे। ऑफिस में उच्च अधिकारियों के संपर्क में बने रहेंगे, उनकी बातों का पूरी तरह पालन करें, कोई भी गलती की गुंजाइश मत रखें। कारोबारियों के लिए मंदी का समय चल रहा है, इसलिए स्टॉक मेंटेन करते वक्त सतर्क रहें। युवा वर्ग को सलाह दी जाती है कि प्रकरण में सफलता मिलेगी। सेहत को लेकर डिहाइड्रेशन से बचने के लिए अधिक से अधिक मात्रा में पानी पिएं। कहीं घूमने के लिए प्लानिंग कर सकते हैं। परिवार में सभी की सलाह से निर्णय लेना आपके लिए सार्थक रहेगा। तो कोई भी निर्णय लेने से पहले परिवार वालों से घर में बातचीत कर लें, फिर कोई भी निर्णय लें। तो दोस्तों ये था इसका आपका राशिफल। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं आप सभी से एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुश रहें, मुस्कुराते रहें, आसपास सफाई रखें, घर वालों का ख्याल रखें, साथ ही साथ अपना भी ख्याल रखें। आज का दिन मंगलमय बीते, शुभ बीते, अच्छा बीते, यही कामना करते हैं। जय श्री राधे, जय भोलेनाथ, हर हर महादेव।